हेलो स्टूडेंट्स, कक्षा बारह का जो भूगोल विषय है उसकी एक आपकी पाठ्य पुस्तक है भारत लोक और अर्थव्यवस्था। इसके लघुत्तरात्मक प्रश्न जो हैं वो आज मैं बताऊंगा। महत्वपूर्ण लघुत्तरात्मक प्रश्न है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अच्छा, आपकी जो दूसरी पुस्तक है मानव भूगोल, उसके मैंने लघुत्तरात्मक प्रश्न है उसका एक वीडियो बना दिया है। तो उस पुस्तक के अगर लघुत्तरात्मक प्रश्न आप प्राप्त करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक भी दे दिया है, तो उससे आप उस पुस्तक के जो मैंने महत्वपूर्ण प्रश्न बनाए थे वो आप देख सकते हो। तो दोनों लघुत्तरात्मक प्रश्नों में से बहुत अच्छे प्रश्न हैं। प्रश्न की भाषा चेंज हो सकती है, बाकी बोर्ड परीक्षा में ऐसे प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना इन प्रश्नों में से आने की रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आइए प्रश्न और उनके उत्तर दोनों मैं बता दूंगा। आपकी पाठ्य पुस्तक निकाल लीजिए। इसमें पहला पार्ट है आपके जनसंख्या वितरण, घनत्व, वृद्धि और संगठन। इस पहले पार्ट का इसमें पहला प्रश्न है मुख्य श्रमिक, सीमांत श्रमिक और अश्रमिक, इन तीनों में अंतर बताना है। तो आपकी पाठ्य पुस्तक का पेज संख्या ग्यारह निकाल लीजिए, उसमें इसका उत्तर आपको अलग से मिल जाएगा बॉक्स में। दूसरा प्रश्न है जनसंख्या वितरण और जनसंख्या घनत्व में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसके अथवा में भी एक प्रश्न मैंने दिया है। जनसंख्या घनत्व से क्या अभिप्राय है, घनत्व, काई घनत्व और कृषि घनत्व का सूत्र लिखिए। तो पेज नंबर एक और तीन पर इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। सूत्र जो है वो चार नंबर पर है, तो आपकी पाठ्य पुस्तक के भारत लोक और अर्थव्यवस्था में। तीसरा प्रश्न है जनसंख्या संगठन से क्या अभिप्राय है। तो तीसरे प्रश्न का उत्तर पेज नंबर आठ पर है, वो आपको मिलेगा। चौथा प्रश्न है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में भारत की श्रमजीवी जनसंख्या को कितने भागों में बांटा है, नाम लिखिए। तो चार संवर्गों में बांटा है, तो इसको पेज नंबर ये आपके तेरह में मिल जाएगा, चार संवर्गों में जो बांटा है। इसके बाद में अगला प्रश्न है जनसंख्या वृद्धि की चार प्रावस्थाओं का संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो पेज नंबर सात पर इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। अच्छा, इसके बाद में दूसरे पार्ट प्रवास है, इसके महत्वपूर्ण प्रश्न अब देखते हैं। इसका पहला प्रश्न है प्रवास के कारण बताइए या प्रवास के प्रतिकर्ष कारक और अपकर्ष कारक में क्या अंतर। ये दूसरा प्रश्न मैंने यहाँ लिख दिया है, बाकी प्रश्न दोनों का उत्तर सेम ही है, है ना। पेज नंबर अट्ठारह और उन्नीस पर इस प्रश्न का इस प्रश्न का उत्तर आपको मिल जाएगा पेज नंबर अठारह उन्नीस पर। इसका भी पेज नंबर अठारह उन्नीस पर दोनों का उत्तर सेम ही है, कोई अंतर नहीं है। प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक ही है इसका उत्तर। अगला प्रश्न है प्रवास के परिणामों का वर्णन कीजिए। तीसरा प्रश्न पेज नंबर बीस इक्कीस पर इन परिणामों का वर्णन लिखा हुआ है, पॉइंट लिखे हुए हैं, उनका वर्णन आपको करना है। अच्छा, ये जो परिणाम है वो ये लिखे हुए हैं किताब में, आर्थिक, जनाकिकीय, सामाजिक और पर्यावरणीय। तो परीक्षा में प्रश्न की भाषा इस तरह से चेंज कर सकते हैं। फिर आप ये मत करना कि सर आपने बताया था वो आया नहीं है, उत्तर तो सेम ही है। हो सकता है मैंने ये प्रश्न मान लो बता दिया और बोर्ड में इस तरह से आ जाए, तो प्रश्न की भाषा चेंज हो सकती है, उत्तर लगभग वही है। तो आप प्रश्नों को, उत्तरों को अच्छी तरह से याद करें और फिर सोचें, प्रश्न को समझें, उसके हिसाब से उत्तर देवें। तो इसका भी उत्तर पेज नंबर जो है आपको बता दिया बीस इक्कीस पर, इन दोनों का ही उत्तर सेम ही है, बीस इक्कीस पर मिल जाएगा। चौथा प्रश्न है, प्रवास किसे कहते हैं? आंतरिक प्रवास की चार धाराओं के नाम बताइए। इसका उत्तर पेज नंबर सत्रह पर आपको मिल जाएगा। पांचवा प्रश्न है, आंतरिक प्रवास और अंतर्राष्ट्रीय प्रवास में अंतर, ये भी इसी के साथ में पेज नंबर सत्रह पर ही मिल जाएगा। छठा और सातवां प्रश्न है, इनका उत्तर एक ही है। भारत से प्रवासी प्रसार की तीन तरंगे और भारतीय इतिहास में भारतीय प्रसार के तीन मुख्य तरंगे कौन कौन सी है, तो इन दोनों का उत्तर सेम ही है। प्रश्न संख्या छः और सात का पेज नंबर सोलह जो है उस पर इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, पुरुष और स्त्री इनमें प्रवास के कारणों की पहचान कीजिए। और नौवां है, पुरुष स्त्री चयनात्मक प्रवास के मुख्य कारण की पहचान कीजिए। दोनों का उत्तर सेम ही है, या लगा दिया है। हालाँकि आप प्रश्नों की संख्या देखकर ये मत सोचिएगा ज़्यादा प्रश्न बता रहे हैं, आठवां और नौवां एक ही है, बहुत सारे प्रश्न है वो सिमिलर ही है, उत्तर सेम ही है इनके। पेज नंबर बीस पर इन दोनों का उत्तर एक जैसा ही है, पेज नंबर बीस पर इसका उत्तर मिल जाएगा। इसके बाद में अगला पाठ है मानव बस्तियाँ, आपके चौथा पाठ सिलेबस में जो है मानव बस्ती से क्या अभिप्राय है, इसका पहला प्रश्न है, तो पेज नंबर बत्तीस पर इसका उत्तर है। ग्रामीण नगरीय, ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में आधारभूत अंतर, ये भी पेज नंबर बत्तीस पर आपको आपकी पुस्तक में मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, ग्रामीण बस्तियों के विभिन्न प्रकारों के लिए कौन-कौन से कारक उत्तरदायी हैं, पेज नंबर तैंतीस पर इसका उत्तर आपकी पाठ्य पुस्तक में मिल जाएगा। अगला है, भारत की ग्रामीण बस्तियों को चार प्रकारों का वर्णन कीजिए। अच्छा, चौथा प्रश्न का उत्तर है, ये भी पेज नंबर तैंतीस पर आपको मिल जाएगा। अच्छा, ये जो चार प्रकार है इनमें इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है, पल्ली बस्तियों और परिक्षिप्त बस्तियों में अंतर बताइए, गुच्छित और अर्धगुच्छित बस्तियों में अंतर बताइए, तो ये भी पेज नंबर तैंतीस पर ही इनका उत्तर है। लेकिन ये पल्ली और परिक्षिप्त बस्तियाँ हैं, इसका उत्तर जो पेज नंबर तैंतीस और चौंतीस दोनों पर मिल जाएगा। पांचवा प्रश्न का है उत्तर तैंतीस पर ही है। ये और ये ऊपर वाला जो प्रश्न था इन दोनों को मिलकर के एक प्रश्न बना है जो। छठा प्रश्न है, विभिन्न युगों में उनके विकास के आधार पर भारतीय नगरों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है, तो इसका पेज नंबर चौंतीस पर इसका उत्तर मिल जाएगा। अगला है, स्मार्ट सिटी मिशन क्या है, पेज नंबर अड़तीस पर स्मार्ट सिटी मिशन के बारे में। आठवां प्रश्न है, नगर महानगर और मेगा नगर में अंतर बताइए, इसका पैंतीस पेज नंबर, पेज नंबर पैंतीस पर थर्टी फाइव पर इसका उत्तर मिल जाएगा। अच्छा, अगला है, नगरीय संकुल क्या है, इसका उत्तर भी आपके पेज नंबर पैंतीस पर नीचे जो है मिल जाएगा। दसवां है, भारतीय नगरों का प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए, पेज नंबर छत्तीस पर है, इसका उत्तर आपको मिलेगा। अच्छा, इसके बाद में अगला पाठ आता है भू संसाधन तथा कृषि। इसमें आपके पहला प्रश्न है, बंजर व्यर्थ भूमि और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, इन दोनों में अंतर, पेज नंबर चालीस पर इनके बीच में अंतर मिलेगा। अगला है, वर्तमान प्रतिभूमि और पुरातन प्रतिभूमि अंतर, पेज नंबर इकतालीस पर इसका उत्तर मिलेगा। अगला है, साझा संपत्ति संसाधन की पर टिप्पणी लिखिए, तो साझा संपत्ति संसाधन पर टिप्पणी है। तीसरा प्रश्न जो है ये पेज नंबर तैंतालीस पर मिल जाएगा, फोर्टी थ्री।
अच्छा, इसके बाद में अगला प्रश्न है, भू संसाधनों का महत्व उन लोगों के लिए अधिक है जिनकी आजीविका कृषि पर निर्भर है। कथन को तीन बिंदुओं के द्वारा स्पष्ट कीजिए। ये पेज नंबर तैंतालीस पर चौथे प्रश्न का उत्तर मिलेगा। पांचवा है, कृषि भूमि पर बढ़ते दबाव के कारण बताइए, इकतालीस पर। और छठा, भूपयोग को प्रभावित करने वाले अर्थव्यवस्था के तीन परिवर्तन बताइए, ये भी पेज नंबर इकतालीस पर मिल जाएगा आपको। अगला प्रश्न है, भारत की तीन फसल ऋतुएँ कौन कौन सी है, संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो ये है पेज नंबर चौवालीस पर रबी, खरीफ, जायद तीनों। अगला है, सिंचित कृषि और वर्षा निर्भर कृषि में अंतर बताइए, ये भी चौवालीस पर। और नौवां है, ये रक्षित सिंचाई कृषि उत्पादक सिंचाई कृषि में अंतर, ये भी पेज नंबर चौवालीस पर आपको मिल जाएगा। इसके बाद में है शुष्क भूमि कृषि और अर्ध भूमि कृषि में अंतर, पेज नंबर पैंतालीस पर आपकी पाठ्यपुस्तक में है। भारत में बोई जाने वाली किन्हीं तीन तिलहन फसलों के पेज नंबर फोर्टी नाइन आपकी जो पाठ्यपुस्तक है उनपचास नंबर पेज पर मिल जाएगा। अगला है, भारतीय कृषि की कोई चार समस्याएँ बताइए, तो पेज नंबर छप्पन पर इसका उत्तर मिलेगा। और हरित क्रांति पर जो टिप्पणी है वो पेज नंबर पचपन पर आपको मिल जाएगा। अच्छा, इसके बाद में है कृषि गहनता क्या है और कृषि गहनता का सूत्र लिखिए, तो ये पेज नंबर चौवालीस पर आपको इस प्रश्न का उत्तर मिलेगा। इसके बाद में अगला पाठ है जल संसाधन, छठा पाठ, ये निकाल लीजिए आपकी पाठ्य पुस्तक में और नोट करते जाइए। पहला प्रश्न है, जल क्रांति अभियान क्या है, इसकी कोई तीन गतिविधियों का वर्णन करो। तो इसमें पेज नंबर उनहत्तर और सत्तर में ये आपको मिल जाएगा जल क्रांति अभियान। अच्छा, अगर आप इसकी pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो pdf भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक pdf का दे दूंगा बाद में आ, कल तक। वर्षा जल संग्रहण क्या है, इसके किन्हीं छह लाभों का वर्णन करो। दूसरा प्रश्न है, इसका पेज नंबर छियासठ पर इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, वर्षा जल संग्रहण क्या है, वर्षा जल संग्रहण की विधियाँ, ये भी पेज नंबर छियासठ पर। कुंडिया टांका क्या है, ये भी पेज नंबर छियासठ पर। आसपास ही उत्तर है, एक दो तीन पैराग्राफों में इनका उत्तर है जो सेम ही है, ज़्यादा फर्क नहीं है। आप ये मत सोचे प्रश्न ज़्यादा बता रहा हूँ, वो उसी पैराग्राफ में से ही आ गया ये। जल संभर प्रबंधन क्या है, ये भी पेज नंबर छियासठ पर इसका उत्तर है। अगला है, भारत में जल संरक्षण और प्रबंधन क्यों आवश्यक है, छठा प्रश्न जो है इसका जो उत्तर है वो पेज नंबर तिरसठ और चौंसठ पर मिल जाएगा छठे का उत्तर, है ना। ये तीन सुझाव भी हैं और जल संरक्षण प्रबंधन क्यों आवश्यक है इनके बारे में। अगला सातवां प्रश्न है, लेगुन और पश्च जल क्या है, इसका क्या उपयोग है, पेज नंबर इकसठ पर इसका उत्तर मिलेगा। राष्ट्रीय नीति 2002 की विशेषताएं हैं, पेज नंबर सिक्सटी नाइन उनहत्तर नंबर पर इसका उत्तर मिलेगा आपको। अच्छा, इसके बाद में आपकी पाठ्यपुस्तक में कृषि में सिंचाई हेतु जल की आवश्यकता पर संक्षिप्त टिप्पणी या भारत में सिंचाई हेतु जल की मांग की एक ही प्रश्न है, प्रश्न की भाषा चेंज हुई है, उत्तर इनका एक ही है, पेज नंबर इकसठ पर इन दोनों का उत्तर है वो आपको पाठ्यपुस्तक में मिलेगा। इसके बाद में आपके अगला पाठ है अंतिम पाठ, परिवहन और संचार। इसमें से दीर्घ उत्तरीय और लघुत्तरात्मक जो प्रश्न है उनके जो महत्वपूर्ण है। पहला स्वर्णिम चतुर्भुज योजना एक पेज नंबर 115 पर मिलेगा आपको। उसके बाद में भारतमाला योजना क्या है, पेज नंबर 117 पर मिलेगा। अच्छा, उसके बाद में बड़ी लाइन, मीटर लाइन, छोटी लाइन, ये इनमें अंतर है, ये भी पेज नंबर 117 पर। जल परिवहन कितने प्रकार का होता है, 118 पर, इनका वर्णन भी करना है, ये पेज नंबर 118 पर मिल जाएगा। जल परिवहन सबसे सस्ता परिवहन क्यों है, ये भी पेज नंबर 118 पर। अच्छा, उसके बाद में भारत में वायु परिवहन की उपयोगिता क्यों है, कोई तीन तर्क दीजिए, तो इसका पेज नंबर 120 पर मिल जाएगा। अच्छा, इसके बाद में अगला प्रश्न है, संचार से क्या तात्पर्य है, तो इसका उत्तर पेज नंबर 121 पर। पाइपलाइन परिवहन के लाभ हानि, ये भी पेज नंबर 121 पर मिलेगा आपको। अगला है सीमा सड़क संगठन का महत्व बताइए, तो ये पेज नंबर 116 पर मिलेगा। और फिर है जनसंचार के तंत्र के साधनों का वर्णन कीजिए, या इसकी भाषा चेंज करके सार्वजनिक संचार तंत्र के साधन या मापदंड और गुणवत्ता के आधार पर संचार के साधनों का वर्गीकरण कीजिए। पेज नंबर 121 पर इन तीनों का उत्तर लगभग सेम ही है, पेज नंबर 121 पर इनका उत्तर आपको मिल जाएगा। pdf फाइल प्राप्त करना चाहते हो तो आप जल्दी से लिंक मैं कल तक डाल दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।